Hello everyone, this side Monica Yadav. Hope you all good. Today I am going to teach 8th class math self practice first D.
इस वीडियो में मैं क्वेश्चन टू से आपको करवाऊंगी। इससे पहले वाले वीडियो में क्वेश्चन वन करवा चुकी हूँ। आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगी, अगर वो नहीं हुआ तो वहाँ से कर लीजिए।
सेकंड क्वेश्चन देखिए, वेरीफाई द फ्लोविंग। हमें जो भी क्वेश्चन दिए हुए हैं उनको वेरीफाई करना है and state the property use, और उस प्रॉपर्टी का नाम बताना है जो इनमें यूज़ हो रही है। वेरीफाई कैसे करते हैं आपको पता है, इक्वल के लेफ्ट हैंड साइड जो नंबर्स होते हैं उसको क्या बोला जाता है, लेफ्ट हैंड साइड, और जो राइट हैंड साइड होते हैं उसको राइट हैंड साइड नंबर बोला जाता है ना। तो हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे कि left hand side right hand side के इक्वल है या नहीं है। पहले ये हम ऑब्जर्व करेंगे। तो पहले जो भी लेफ्ट हैंड साइड दिया हुआ है उसको हम सोल्व करते हैं। क्या दिया हुआ है, seventeen upon one hundred thirty five multiply fifteen upon negative fifty one. Seventeen की टेबल में फिफ्टी वन आता है तो सेवन की टेबल से हम काट देते हैं, नेगेटिव थ्री आ गया नीचे। अच्छा, फिफ्टीन की टेबल से काटो, फिफ्टीन वन जा और फिफ्टीन नाइन जा वन हंड्रेड थर्टी फाइव। ऊपर क्या आया हमारे पास, वन मल्टीप्लाई वन, और डिनोमिनेटर में क्या आ गया, nine multiply negative three. Solve करने करने के बाद हमारे पास आता है one upon negative twenty seven. ये तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड आ गया। अभी हम राइट हैंड साइड भी चेक करते हैं। काट दीजिए, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन नाइन जा one hundred thirty five, seventeen one जा सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, नेगेटिव साइन है तो ये negative, one upon negative twenty seven. Left hand side equal to right hand side, so the statement is verified हो गई। तो इस प्रॉपर्टी, अब हम प्रॉपर्टी का नाम बताएंगे। अभी ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो देखो सेवनटीन अपॉन थर्टी फाइव यहाँ है, वो सेम यहाँ भी है, मल्टीप्लाई का साइन है तो मल्टीप्लाई का साइन भी है, और fifteen upon negative fifty one यहाँ है तो ये सेम या, राइट हैंड साइड भी है। इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, आप लोगों ने किया था ना पहले ही, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी मल्टीप्लिकेशन में जो ऑर्डर है वो मैटर नहीं करता, उनको हम ए मल्टीप्लाई बी या बी मल्टीप्लाई ए लिख सकते हैं, ये इक्वल होता है, ये ही हमारा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में आता है। ये प्रॉपर्टी यहाँ यूज़ हो रही है तो इस प्रॉपर्टी का नाम आप लिख दोगे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। बी करते हैं, बी फिर हम लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड का अलग अलग सोल्व कर लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पहले सोल्व करते हैं। यहाँ में दिया हुआ है one upon nine bracket eighteen upon five plus negative three upon twenty. इसको सोल्व करते हैं। सबसे पहले एलसीएम लिया जाता है, ट्वेंटी आता है। फाइव की टेबल में ट्वेंटी फोर पे। अब एटीन को फोर से मल्टीप्लाई किया गया तो सेवेंटी टू और ट्वेंटी की टेबल में ट्वेंटी तो वन आता है। वन को मल्टीप्लाई किया नेगेटिव थ्री से तो नेगेटिव थ्री ये ब्रैकेट के अंदर होगा one upon nine. One upon nine bracket के अंदर सोल्व करने के बाद क्या है, सिक्सटी नाइन अपॉन ट्वेंटी और इनके साथ बीच में मल्टीप्लाई का साइन आएगा अगर कोई साइन नहीं है तो। अभी थ्री की टेबल से काट दो, थ्री टू ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये कहाँ से कितने पे कटेगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन। वन को मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी थ्री से तो ट्वेंटी थ्री अपॉन थ्री को मल्टीप्लाई करो ट्वेंटी से, that is equal to sixty. Twenty three upon sixty आया लेफ्ट हैंड साइड। चलो अब राइट हैंड साइड का हम सोल्व करते हैं, काट देते हैं अगर ये कटता है तो नाइन वन ज़ा नाइन टू ज़ा one multiply two that is equal to two, one multiply five that is equal to five, two upon five हमारे पास आ गया। आगे वन अपॉन नाइन मल्टीप्लाई हो रहा है, अच्छा इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करते हैं ना, तो वन को मल्टीप्लाई किया नेगेटिव थ्री से तो हमारे पास क्या आएगा, नेगेटिव थ्री, और नाइन को मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी से तो क्या आएगा, अपॉन वन एट्टी। ठीक है, अभी इसको थ्री के टेबल से काट करो, थ्री वन ज़ा नेगेटिव वन आ गया और यहाँ पे थ्री सिक्स जा ज़ीरो। चलो अब इसको सोल्व करेंगे, two upon five plus negative one upon sixty, LCM हमारा सिक्सटी आएगा। फाइव की टेबल में सिक्सटी कितने पे आता है, ट्वेल्व पे, तो ट्वेल्व टू ज़ा twenty four minus one that is equal to twenty three upon sixty. अभी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल है, लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है राइट हैंड साइड के, तो ये क्या हो गया है, वेरीफाइड हो गया।
अब प्रॉपर्टी हम बताएँगे, प्रॉपर्टी यहाँ क्या यूज़ हो रही है। ध्यान से देखो, वन अपॉन नाइन को हम ए माने और एटीन अपॉन फाइव को बी माने, यहाँ प्लस का साइन और इसको मान ले हम C, that is equal to A B plus A C. इस, इस प्रॉपर्टी का नाम क्या है? डिस्ट्रीब्यूटिव मल्टीप्लिकेटिव ओवर एडिशन लिख देंगे हम। सी को सोल्व करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड का सोल्व करते हैं हम पहले, ठीक है। Negative one upon two plus three upon seven bracket बंद plus negative four upon three. पहले ब्रैकेट का सोल्व करते हैं, टू और सेवन का एलसीएम लेंगे तो आएगा फोर्टीन। टू की टेबल में फोर्टीन कितने पे आता है? सेवन पे। सेवन को मल्टीप्लाई किया नेगेटिव वन से तो नेगेटिव सेवन। सेवन की टेबल में फोर्टीन कितने पे आता है? टू पे। टू को मल्टीप्लाई किया थ्री से तो सिक्स, ब्रैकेट बंद plus negative four upon three, ये ब्रैकेट में है। इसको खोलते हैं, negative one upon fourteen plus negative four upon three. Fourteen और थ्री का अभी हम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। एलसीएम आएगा फोर्टी टू। फोर्टीन की टेबल में फोर्टी टू कितने पे आता है? थ्री में। तो थ्री को मल्टीप्लाई किया नेगेटिव वन से तो नेगेटिव थ्री। थ्री के टेबल में फोर्टी टू कितने पे आता है? फोर्टीन पे। फोर्टीन को मल्टीप्लाई किया फोर से तो फिफ्टी सिक्स। ये नेगेटिव साइन है इसलिए ये नेगेटिव फिफ्टी सिक्स आएगा। नेगेटिव थ्री को जब ऐड किया जाता है नेगेटिव फिफ्टी सिक्स में तो नेगेटिव फिफ्टी नाइन आता है अपॉन फोर्टी टू। ये तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड का आ गया। अभी राइट हैंड साइड का हम सोल्व करेंगे। चलो अभी राइट हैंड साइड वाला सोल्व करते हैं। Negative one upon two plus bracket. अभी सबसे पहले छोटे वाला ब्रैकेट हम ओपन कर देते हैं, वो negative four upon three bracket बंद। अब हम क्या करेंगे, ब्रैकेट सोल्व करेंगे। एलसीएम लेंगे सेवन और थ्री का, वो कितना है ट्वेंटी वन है। एलसीएम लेंगे तो अभी सेवन से डिवाइड करो ट्वेंटी वन को तो सेवन की टेबल में थ्री पे आता है। अब थ्री को मल्टीप्लाई करें थ्री से तो नाइन आ गया। यहाँ देखो प्लस माइनस का साइन है, ऐसे में साइन किसका आता है, माइनस का साइन आता है। थ्री की टेबल में ट्वेंटी वन कितने पे आता है, सेवन पे। सेवन को मल्टीप्लाई करो फोर से, नेगेटिव फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो नेगेटिव ट्वेंटी एट आ गया।
अब आगे हम इस ब्रैकेट को भी तो हम ओपन करेंगे। Negative one upon two plus negative nineteen upon twenty one. Nineteen कैसे आया? ट्वेंटी एट में से जब नाइन हमने माइनस किया। अब टू और ट्वेंटी वन का एलसीएम लेते हैं तो कितना आएगा? फोर्टी टू। टू के टेबल में फोर्टी टू कितने पे आता है? ट्वेंटी वन पे। ट्वेंटी वन को मल्टीप्लाई किया नेगेटिव वन से तो नेगेटिव ट्वेंटी वन प्लस अच्छा उसके ट्वेंटी वन के टेबल में कितने पे आता है? टू पे। अब नाइनटीन को मल्टीप्लाई किया नेगेटिव नाइनटीन को तो हमारा यहाँ कौन सा साइन आएगा? नेगेटिव का आएगा। और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आता है? थर्टी एट। दोनों ही नंबर नेगेटिव है तो ऐसे में क्या होता है? नेगेटिव साइन आता है और ये दोनों आपस में ऐड हो जाते हैं। Fifty nine upon forty two, negative fifty nine upon forty two. Left hand side और राइट हैंड साइड दोनों ही इक्वल आए, equal to right hand side, so it is verified. Verify हमने कर दिया। अब इस प्रॉपर्टी का नाम बताएंगे हम।
ध्यान से देखेंगे, देखो सभी नंबर जो लेफ्ट हैंड साइड है same number right hand side है, बस उनका ऑर्डर चेंज हो गया है और प्लस का निशान भी है सभी के बीच में, सभी ऑपरेशंस के बीच में। तो इस वजह से ये कौन सा प्रॉपर्टी है? Associative, associative property of addition. Addition की एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है ये। एडिशन में ऐसा हो सकता है कि हम ऑर्डर चेंज कर देना नंबर्स का, तो भी हमारा जो आंसर है वो सेम आता है।
चलो डी करते हैं हम, लेफ्ट हैंड साइड का सोल्व करते हैं पहले हम। Five upon three multiply negative four upon five, ये ब्रैकेट में है, whole multiply three upon five, ऐसा है। ब्रैकेट सोल्व करते हैं, फाइव से फाइव काट दिया, आगे आके आगे हमारे पास negative four upon three multiply three upon five, three से थ्री काट दो, डिनोमिनेटर से हम न्यूमरेटर्स को कट कर सकते हैं ना, तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड क्या आ गया, नेगेटिव फोर अपॉन फाइव। चलो अब राइट हैंड साइड का सोल्व करते हैं।
पहले हम अंदर वाला ब्रैकेट ओपन करते हैं, negative four upon three multiply three upon five. इस ब्रैकेट को सोल्व करेंगे, देखो थ्री से थ्री कट रहा है, काट दीजिए। फाइव अपॉन थ्री। अब ये ब्रैकेट भी आप खोल सकते हो। नेगेटिव फोर से वन मल्टीप्लाई हुआ तो नेगेटिव फोर और वन से फाइव मल्टीप्लाई हुआ तो अपॉन फाइव आ गया। अब यहाँ भी काट दीजिए, फाइव से फाइव कट रहा है, negative negative four upon three हमारा लेफ्ट हैंड साइड आया है। आपने देखा लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है राइट हैंड साइड के, hence it is verified. Property का नाम बताओ, कौन सी प्रॉपर्टी यूज हो रही थी? इसमें हो रही थी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्यों लिखी है? देखो जो नंबर लेफ्ट हैंड साइड थे सेम वो ही नंबर राइट हैंड साइड है, कुछ भी चेंज नहीं है। और जो मल्टीप्लाई का साइन है बीच में, सेम मल्टीप्लाई का साइन यहाँ पे है। अ, मतलब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में साइन भी सेम है, नंबर्स भी सेम है, बस उनका ऑर्डर चेंज हो गया है। अ, जिस ग्रुप में ये लिखे हुए थे वो ग्रुप चेंज हो गया है, तो प्रोडक्ट हमारा सेम होता है। मल्टीप्लिकेशन में यही होता है ना कि अगर ऑर्डर भी चेंज कर दे तो भी हमारा प्रोडक्ट जो है वो सेम होता है। इसको एसोसिएटिव प्रॉपर्टी बोला जाता है। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या कहती है? A multiply B bracket multiply C equal to A multiply bracket B multiply C bracket बंद। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी यही कहती है, ऐसा करने पर भी हमारे प्रोडक्ट में कोई चेंज नहीं आता, इसलिए ये हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है। ई देखो लेफ्ट हैंड साइड में हमें क्या दिया हुआ है? लेफ्ट हैंड साइड में अगर नेगेटिव नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नेगेटिव नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी आएगा। सेम राइट हैंड साइड में क्या आएगा? अगर वन को मल्टीप्लाई करेंगे नेगेटिव नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी से तो भी हमारा नेगेटिव नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी आएगा। It means left hand side right hand side equal है।
Hence it is verified. Verified हो गया। और साथ में दिखाया भी हुआ था कि नेगेटिव नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी आता है। इसको क्या बोलते हैं प्रॉपर्टी, यहाँ कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ हो रही है, ध्यान से देखो। अगर नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी को हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो सेम नंबर आता है। मतलब किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई किया जाता है तो सेम नंबर आता है। इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं? Multiplicative identity. Multiplicative identity. F देखिए, लेफ्ट हैंड साइड का सोल्व करते हैं हम। Negative seventeen upon twenty four multiply twenty four upon negative seventeen. Numerator से डिनोमिनेटर को काटते हैं। देखो नेगेटिव सेवनटीन से नेगेटिव सेवनटीन कट गया, दोनों जगह वन आ गया। नेगेटिव वो सॉरी ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फोर कट गया, आंसर क्या आया हमारा, वन आया। और right hand side already one दे रखा है, left hand side equal to right hand side, it is verified. Verified हो गया। अब इस प्रॉपर्टी का नाम और बता दीजिए, मैं ऊपर लिख देती हूँ। इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, इसको आपको पता है ना कि देखो न्यूमरेटर जो है डिनोमिनेटर बन गया और डिनोमिनेटर न्यूमरेटर बन गया। इसको रेसिप्रोकल बोलते हैं और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बोलते हैं। क्वेश्चन जी देखो, लेफ्ट हैंड साइड जब हम सोल्व करते हैं negative two upon three plus zero तो क्या आता है, नेगेटिव टू अपॉन थ्री। अच्छा राइट हैंड सोल्व करते हैं तो क्या आएगा, zero plus negative two upon three को सोल्व करेंगे तो नेगेटिव टू अपॉन थ्री ही आएगा। दोनों सेम आ रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड भी और राइट हैंड साइड भी। फिर दूसरी बात देखो, यहाँ ऐड हो रहा है, ऐड का साइन है ना, ऐड का साइन है, और एक नंबर में ज़ीरो ऐड की जा रही है और सेम नंबर आता है। इस चीज़ को क्या बोला जाता है, एडिटिव आइडेंटिटी। प्रॉपर्टी कौन सी होगी, एडिटिव आइडेंटिटी।
एच देखो, one upon seven plus zero equal zero plus one upon seven. या तो वन अपॉन सेवन में जब ज़ीरो ऐड करते हैं तो भी हमारा वन अपॉन सेवन आता है, और ज़ीरो में जब वन अपॉन सेवन ऐड करते हैं तो भी हमारा वन अपॉन सेवन आता है। तो एक नंबर में जब भी ज़ीरो ऐड की जाती है तो वो सेम नंबर आता है, इसको क्या बोला जाता है? एडिटिव आइडेंटिटी। इस प्रॉपर्टी का नाम एडिटिव आइडेंटिटी। क्वेश्चन थ्री देखो, taking A four upon seven, B negative five upon two and C four upon three, so that, और हमें बताना है that division is not associative. Division जो है एसोसिएटिव नहीं होता फॉर rationalnumber. हमें इन नंबर्स को यूज़ करके इसमें इनकी वैल्यू रख के हमें ये बताना है कि जो डिवीज़न है वो एसोसिएटिव नहीं होता। चलो सोल्व करते हैं। चलो वैल्यू रख देते हैं। ये क्या था, four upon seven divide by bracket B था negative five upon two divide by C था हमारा फोर अपॉन थ्री। ऐसे ही वैल्यू इधर रख लेते हैं, four upon seven divide by negative five upon two bracket बंद divide by four upon three. अच्छा सोल्व करेंगे, four upon seven divide by, ये ब्रैकेट में ही सोल्व करते हैं, negative five upon two divide के प्लेस पे हम क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं और दूसरे वाले जो नंबर है उसका रेसिप्रोकल रखते हैं। फोर अपॉन थ्री का रेसिप्रोकल क्या हो गया, थ्री अपॉन फोर, ब्रैकेट बंद। फोर अपॉन सेवन डिवाइड के प्लेस पे मल्टीप्लाई और दूसरे वाले नंबर का रेसिप्रोकल क्या हो गया, two upon five, bracket divide by four upon three. ये कट नहीं रहा, ब्रैकेट ओपन करते हैं, डिवाइड बाई नेगेटिव फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो फिफ्टीन, टू को फोर से मल्टीप्लाई किया तो एट, फोर को मल्टीप्लाई किया जब नेगेटिव टू से तो क्या आएगा, negative eight upon thirty five divide by four upon three. Four upon seven divide के प्लेस पे क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई एट अपॉन फिफ्टीन, इसका रेसिप्रोकल रख देते हैं ना। यहाँ पे क्या हो गया, negative eight upon thirty five, divide के प्लेस पे मल्टीप्लाई थ्री अपॉन फोर। दूसरे नंबर का रेसिप्रोकल रखना था हमने तो रेसिप्रोकल रख दिया। अभी देखो ये कोई सा भी कट नहीं रहा आपस में, तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं negative thirty two upon one hundred five, और यहाँ कितना आएगा, negative twenty four upon one hundred fourteen. तो left hand side right hand side के इक्वल नहीं है, left hand side is not equal to right hand side. It means division is not associative for rationalnumber. ये यूजिंग डिस्ट्रीब्यूटिविटी फाइंड, हमें ना डिस्ट्रीब्यूटिविटी की प्रॉपर्टी यूज़ करके ही इस क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट करना है। वो कैसे करेंगे, आप देखो इस वाले में भी एट अपॉन फिफ्टीन है और इस वाले में भी एट अपॉन फिफ्टीन है। एट अपॉन फिफ्टीन को हम क्या ले आते हैं, ब्रैकेट से बाहर ले आते हैं, दोनों साइड है ना, और ऐसे हम लेके आ सकते हैं। एट अपॉन फिफ्टीन हमने ले लिया, इस वा-, यहाँ से भी लिया, यहाँ से भी लिया, मल्टीप्लाई हो रहा था इसलिए हमने ब्रैकेट कर दिया। अब नेगेटिव सेवन अपॉन एटीन है, पहले तो नेगेटिव सेवन अपॉन एटीन, बीच में प्लस का साइन है वो प्लस का साइन लगाओगे, फिर नेगेटिव इलेवन अपॉन एटीन। अब ब्रैकेट को सोल्व करोगे, एलसीएम एटीन ही आएगा और नेगेटिव सेवन प्लस, प्लस का साइन तो हट ही जाएगा, नेगेटिव और प्लस दोनों साइन है ना, तो नेगेटिव इलेवन। ब्रैकेट ओपन कर देते हैं, मल्टीप्लाई का साइन आएगा और सेवन को जब इलेवन में ऐड करेंगे तो नेगेटिव एटीन अपॉन एटीन, इसको काट दो एटीन से, नेगेटिव वन। अब एट अपॉन फिफ्टीन को जब नेगेटिव से वन से मल्टीप्लाई किया जाता है तो नेगेटिव एट अपॉन फिफ्टीन हमारा आंसर आता है।
क्वेश्चन देखिए, find the additive inverse of each of the following. हमें ना जो नंबर दिए होंगे उनके एडिटिव इनवर्स फाइंड आउट करने हैं। तो पहले एडिटिव इनवर्स के बारे में ही आप जान लो। अगर कोई नंबर ए है उसमें क्या प्लस करें कि हमारे पास ज़ीरो आए, उसमें ऐड किया जाएगा नेगेटिव ए। ठीक है, अगर कोई नंबर, अगर कोई नंबर नेगेटिव है, नेगेटिव ए है, तो उसमें क्या ऐड किया जाए कि जो हमारा आंसर है वो ज़ीरो आएगा, उसमें पॉजिटिव ए प्लस किया जाएगा। अब ऐसे ही हम सोल्व करेंगे। फाइव अपॉन सिक्सटीन में क्या ऐड किया जाए कि हमारे पास ज़ीरो आए, उसमें negative five upon sixteen add किया जाएगा। अगर ये नंबर हमारा पॉजिटिव है तो दूसरा नंबर नेगेटिव आना है। So the additive inverse is क्या है, negative five upon sixteen. B में देखो दोनों ही जो नंबर है वो हमारे नेगेटिव है, तो ऐसे में क्या होता है जब हम स्टैंडर्ड फॉर्म बनाते हैं
तो डिनोमिनेटर वाला साइन ऊपर आ जाता है, न्यूमरेटर के पास आ जाता है ना।
Negative bracket negative fifteen upon sixteen ऐसा होगा ना स्टैंडर्ड फॉर्म। फिर इसको सोल्व करने के बाद फिफ्टीन अपॉन सिक्सटीन आता है, तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, नेगेटिव फिफ्टीन अपॉन सिक्सटीन। इसलिए यहाँ नेगेटिव साइन आया, याद रखना जब हम स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो ये पॉजिटिव नंबर बन जाता है, और पॉजिटिव नंबर का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, negative number. Negative eight upon nineteen में क्या ऐड करें कि हमारा आंसर ज़ीरो आए, तो एट अपॉन नाइनटीन ऐड करेंगे। So the additive inverse is eight upon nineteen. अच्छा, इसका डी देखिए, twenty upon negative twenty three, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में जब कन्वर्ट करेंगे तो डिनोमिनेटर वाला जो साइन है वो ऊपर आ जाता है, negative twenty upon twenty three. इसमें क्या ऐड करना होगा, ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी थ्री, तो हमारा जो है आंसर ज़ीरो आता है। So the additive inverse is twenty upon twenty three.
Write the multiplicative inverse of each of the following. जितने भी ये नंबर्स दिए हुए हैं उनके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स लिखने हैं। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को हम रेसिप्रोकल भी कहते हैं, आपको अच्छे से याद आ जाएगा। अगर नेगेटिव सेवन दिया हुआ है तो नेगेटिव सेवन का रेसिप्रोकल क्या है? जब डिनोमिनेटर कुछ नहीं होता तो हम वन मान के चलते हैं ना, तो नेगेटिव वन अपॉन सेवन इसका रेसिप्रोकल है। ऐसे ही हम रेसिप्रोकल निकालते थे, इसी को मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी बोलते हैं। टेन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा? वन अपॉन टेन। और सेवनटीन अपॉन फोर्टी वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हो गया? फोर्टी वन अपॉन सेवनटीन। ऐसे ही हम सभी क्वेश्चंस को करेंगे। डी का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हो जाएगा? अगर डिनोमिनेटर हमारा नेगेटिव फिफ्टी नाइन है, वो हमारा क्या बन जाता है? न्यूमरेटर बन जाता है नेगेटिव फिफ्टी नाइन, और न्यूमरेटर क्या था? ट्वेंटी एट, वो हमारा डिनोमिनेटर बन जाएगा twenty negative fifty nine upon twenty eight. एक में दिया हुआ है negative twenty nine upon negative thirty six, denominator हमारा थर्टी सिक्स है, वो न्यूमरेटर बन जाएगा ना थर्टी सिक्स। ये नेगेटिव से नेगेटिव साइन कट भी जाता है, इसलिए हमें नेगेटिव साइन लगाने की ज़रूरत नहीं है। अपॉन ट्वेंटी नाइन। एफ का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बताने से पहले हमें इसको सोल्व करने की ज़रूरत है। ब्रैकेट सोल्व करते हैं। एलसीएम लिया ट्वेल्व, थ्री की टेबल में ट्वेल्व फोर पे, फोर को वन से मल्टीप्लाई किया तो फोर, फोर की टेबल में थ्री पे और थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया तो वन। आगे सोल्व करो, one upon twelve multiply negative two, solve करेंगे तो नेगेटिव टू अपॉन ट्वेल्व आ गया। अब इसको काट दो, नेगेटिव वन अपॉन सिक्स हमारे पास आ रहा है, negative one upon six. Negative one upon six का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स नेगेटिव सिक्स होगा। इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बताने से पहले हमें इसको सोल्व करना पड़ेगा। फाइव अपॉन एट, डिवाइड के प्लेस पे क्या आ जाता है? मल्टीप्लाई, और इस नंबर का reciprocal sixteen upon fifteen multiply by negative three upon two. अभी काट दीजिए, एट वन जा एट, एट टू ज़ा फाइव, वन जा फाइव, फाइव थ्री ज़ा टू से टू कट गया, थ्री वन जा और यहाँ नेगेटिव वन आएगा। सोल्व करने के बाद हमारे पास क्या आ गया? नेगेटिव वन और इसका फिर रेसिप्रोकल क्या होगा नेगेटिव वन का? नेगेटिव वन ही होगा। So the multiplicative inverse is negative one. H को भी हमें पहले सोल्व करना होगा। सिक्सटीन डिवाइड मतलब अपॉन नेगेटिव थर्टी टू। अब इसको काट दीजिए, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन टू ज़ा, वन अपॉन नेगेटिव टू आया। So the multiplicative inverse is negative two. One upon negative two का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा? वो नेग, जो नेगेटिव टू है वो ऊपर आ जाएगा नेगेटिव टू अपॉन वन, और जिसको सिर्फ हम नेगेटिव टू भी लिख सकते हैं। आप लोगों की फर्स्ट डी एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुकी है। मैंने पूरा ट्राई किया कि आपको हर चीज़ अच्छे से समझ में आए। अगर आपको अच्छे से समझ में आया और आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। I will upload your next video soon. Till then bye bye, take care. घर पे ही रहना, कोविड बहुत ज़्यादा फैला हुआ है।